हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Educational kranti में। दोस्तों यहाँ पर नई वैकेंसी एक लेकर आए हैं जो कि आपकी यहाँ पर स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत निकल कर आई है। स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत दोस्तों आपकी यहाँ पर प्रबंधक की पोस्ट है, प्रबंधक की पोस्ट रहने वाली है, कार्यक्रम प्रबंधक की, जिसके अंतर्गत दोस्तों आपकी जो पोस्ट रहेगी वो 19 पोस्ट रहेगी। इसी के अलावा जिला संविदा जिला लेखा प्रबंधक की पोस्ट रहेगी, जिसमें कि दोस्तों यहाँ पर 11 पोस्ट रहने वाली है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर संविदा में जिला कम्युनिटी मोबिलाइजर की भी पोस्ट रहने वाली है, जो कि यहाँ पर 12 पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है। इस प्रकार से दोस्तों रिक्त पदों की जानकारी के लिए योग्यता की जानकारी जो है एमपी ऑनलाइन के माध्यम से आपके फॉर्म यहाँ पर भरे जाएंगे, जो कि ऑनलाइन माध्यम से भरे जाएंगे। और दोस्तों इस माध्यम से यहाँ पर भरे जाने के बाद आवेदन प्रस्तुत किए जाएंगे। और यहाँ पर कितनी फॉर्म फीस लगेगी, क्या आपका सिलेबस होगा, वो भी यहाँ पर देखेंगे। फिलहाल दोस्तों आपकी जो ऑनलाइन अप्लाई की डेट शुरू होगी वो यहाँ पर 16 तारीख से होगी और 21 मार्च तक आपके ये फॉर्म भरे जाने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इस फॉर्म में किस प्रकार से आपके यहाँ पर जो है आप तो आप ये नोटिफिकेशन देख पा रहे होंगे, जिसमें कि यहाँ पर जानकारी दी गई है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत जो पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी उन, उन निकाली जा रही है, उनके लिए विज्ञापित सभी भर्तियों के लिए ऑनलाइन आवेदन परीक्षा शुल्क यहाँ पर जो है पाँच सौ दस रुपये, साथ साथ जीएसटी शुल्क लगेगा जो कि पचास रुपये रहेगा। इस प्रकार से दोस्तों पाँच सौ साठ रुपये के लगभग लगभग आपका यहाँ पर जो है ये शुल्क लगने वाला है आवेदन करने में। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपकी सिलेबस क्या रहने वाला है इस वैकेंसी के लिए जिन तीन पदों के लिए, चलिए दोस्तों उसे भी देखें। यहाँ पर सिलेबस दिखाई दे रहा होगा जो कि है आपका सबसे पहली पोस्ट जो आपकी डिस्ट्रिक्ट अकाउंट मैनेजर की। डिस्ट्रिक्ट अकाउंट मैनेजर की जो पोस्ट है उसमें दोस्तों 20% क्वेश्चन आपके legal, reasoning, quant, aptitude, maths, computer और IT से यहाँ पर रहेंगे। इसके अलावा जो क्वेश्चन रहेंगे वो अकाउंट मैनेजर की पोस्ट है, तो यहाँ पर आपके financial, CAG audit, cash management, accounting implementation, इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर जो है आपके बैंकिंग सेक्टर और आपके अकाउंट से संबंधित ही क्वेश्चन यहाँ पर रहने वाले हैं। टोटल 100 नंबर का ये एग्जाम रहने का वाला है। सेकंड पोस्ट जो है वो आपकी यहाँ पर रहने वाली है District Community Mobilizer. इसके लिए 30% क्वेश्चन आपके यहाँ पर फिजी पब्लिक हेल्थ सेक्टर से, इंडियन पॉलिटिक्स हेल्थ पॉलिसी से, इसके साथ साथ एनएचएम प्रोग्राम से। जिस प्रकार से यहाँ पर मध्य स्वास्थ्य विभाग के द्वारा अलग अलग प्रोग्राम चलाए जाते हैं, मध्य प्रदेश राज्य सरकार या केंद्र सरकार के द्वारा स्वास्थ्य के प्रति कोई भी यहाँ पर पॉलिसी चलाई जा रही है तो उन सभी के बारे में यहाँ पर जो है ये जानकारी पूछी जाएगी, जो कि आपका यहाँ पर 30% अर्थात 30 नंबर का ये आने वाला है। 70 नंबर का प्रोग्राम आपके कम्युनिटी हेल्थ प्रोग्राम से संबंधित, मोबिलाइजेशन से संबंधित, एनएचएम प्रोग्राम से संबंधित, आशा प्रोग्राम से संबंधित, हेल्थ केयर प्रोग्राम से संबंधित, इसके अलावा हंगर एनवायरनमेंट, इसके अलावा सोशल डेवलपमेंट, इसके अलावा इक्विटी, इस प्रकार से दोस्तों आपके यहाँ पर जो है एनजीओ हेल्थ प्रोजेक्ट्स, इस प्रकार से क्वेश्चंस आपके यहाँ पर सौ बनेंगे, जो कि आपके यहाँ पर इस सेक्टर से रहने वाले हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो है वो आपकी पोस्ट यहाँ पर निकल कर आती है डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर। इसके लिए दोस्तों आपके 30% वेटेज यहाँ पर public health, Indian polity health policy और यहाँ पर एनएचएम जो कि पिछले में भी था, और यहाँ पर जो है नेक्स्ट सत्तर नंबर को यहाँ पर चेंज किया गया है, जिसमें कि health system reform, health planning, management, demography, इसके अलावा यहाँ पर हेल्थ स्टेटस, पॉल्यूशन, इस प्रकार से दोस्तों आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं। बायो बायोलॉजिकल जो वेस्ट मैनेजमेंट होता है उससे संबंधित क्वेश्चन होंगे। इस प्रकार से दोस्तों आपके ये क्वेश्चंस इससे संबंधित रहने वाले हैं। जिस प्रकार से point of service plan POS जो चलता है उसके संबंध में इस प्रकार से क्वेश्चन रहेंगे, हेल्थ स्टेटस से संबंधित क्वेश्चन रहेंगे। इस प्रकार से दोस्तों आपके ये क्वेश्चन इस सेक्टर से यहाँ पर पूछे जाएंगे। टोटल सौ नंबरों का पेपर ये भी रहेगा। इसके योग्यताएं जो है दोस्तों, यहाँ पर आपका पहला प्रश्न यही होगा कि इसमें यहाँ पर जो है सर के अंतर्गत यहाँ पर योग्यताओं के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहेंगे। यहाँ पर दोस्तों देखेंगे कि यहाँ पर क्या योग्यताएं रखी गई है। जिस प्रकार से दोस्तों आपने यहाँ पर वैकेंसी को देखा, जिस प्रकार से उन्नीस, ग्यारह और बाईस पोस्ट यहाँ पर है और इसके फॉर्म भी यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सोलह से यहाँ पर जो है बाईस तक यहाँ पर चलने वाला है। योग्यताएं देखें तो दोस्तों यहाँ पर पीजीडीसी से भी रखा गया है। डिस्ट्रिक्ट अकाउंट मैनेजर के लिए यहाँ पर मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर, एनजीओ या यहाँ पर जो है किसी भी गवर्नमेंट संस्था से मांगा गया है। आपके पास सीए होना चाहिए या आईसीडब्ल्यूए हो या एमबीए फाइनेंस से कर रखा हो या एमकॉम आपने कर रखा हो। इसके साथ साथ आपने पीजीडीसीए कर रखा हो या डीसीए कर रखा हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर District Community Mobilizer की पोस्ट है। इसके लिए आपने यहाँ पर master of social worker MSW कर रखा हो, सोशोलॉजी में एमए कर रखा हो या एमए सोशल साइंस कर रखा हो, या आपने यहाँ पर जो है मास्टर डिग्री में किसी भी रूरल डेवलपमेंट से यहाँ पर कर रखा है। दो साल का एक्सपीरियंस किसी भी नॉन गवर्नमेंट संस्था, रूरल डेवलपमेंट या कम्युनिटी प्लानिंग से आपने यहाँ पर कर रखा हो। साथ साथ पीजीडीसीए डीसीए अनिवार्य रहेगा। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट जो है डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर जो मांगा गया है वो तीन साल का एक्सपीरियंस के साथ साथ आपके पास मैनेजमेंट में डिप्लोमा हो, पब्लिक हेल्थ में हो, पब्लिक हेल्थ मैनेजमेंट में हो, हॉस्पिटल मैनेजमेंट में हो, हॉस्पिटल मैनेजमेंट में हो, साथ साथ D C A P G D C यहाँ पर मांगा गया है। आवेदन करते समय आपको दसवीं की, बारहवीं की आवश्यक अनुभव की अंकसूचियाँ, मध्य प्रदेश का मूल निवासी प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र आपको अपलोड करने होंगे। साथ ही साथ आपकी जो आयु की गणना होगी वो एक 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 चौबीस से होगी और इक्कीस से चौबीस यहाँ पर मिनिमम एज रखी गई है। इसके साथ साथ दोस्तों आयु की गणना जो है दसवीं की मार्कशीट के हिसाब से यहाँ पर की जाएगी। एज में रिलैक्सेशन मिलेंगे और यहाँ पर सैलरी जो रहेगी वो यहाँ पर अकाउंटेंट की बयालीस हज़ार रहेगी, कम्युनिटी मोबिलाइजर की छत्तीस हज़ार रहेगी और प्रबंधक की यहाँ पर बयालीस हज़ार पेमेंट रहने वाली है। इस प्रकार से आपका आरक्षण में जिस प्रकार से आयु में छूट मिलेगी वो सारी की सारी यहाँ पर मिल जाने वाली है। और दोस्तों इसके अलावा इस वैकेंसी में चयन का प्रक्रिया जो रहेगी वो आपका यहाँ पर एग्ज़ाम लिया जाएगा, जो कि यहाँ पर लिखित एग्ज़ाम होगा और इसका सिलेबस भी आपको आगे दिखा देंगे। इसमें आपका परीक्षा सेंटर भोपाल, इंदौर, जबलपुर और ग्वालियर मिल सकता है। इसके अलावा भी यहाँ पर बढ़ाए जाते हैं, बाकी यहाँ पर फ़िलहाल इतने दिए गए हैं। इसके अलावा ये वैकेंसी में आपके 100 क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे, एमसीक्यू को बेस्ड होंगे, एक नंबर पर एक क्वेश्चन होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी और इसी के आधार पर आपका चयन किया जाएगा। यही आपका मेन आधार होगा। मिनिमम मार्क्स लाना ज़रूरी है और साथ साथ आपकी टाई होने पर वरीयता बड़े व्यक्ति को दी जाएगी और पदों की पूर्ति करने के लिए चॉइस फिलिंग के लिए भी यहाँ पर आपको मौका मिलेगा आपकी सिलेक्शन होने के बाद। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद दोस्तों आपके मूल दस्तावेजों का यहाँ पर चयन करने के बाद आपका यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा और सिलेक्शन करने का पूरा अधिकार उन्हीं के पास है। और आपके कार्य क्या रहेंगे, लेखा प्रबंधक के लिए जिस प्रकार से आपको यहाँ पर योजनाओं का कार्यान्वयन वगैरह करना होगा और यहाँ पर आपको जिला मोबिलाइजर के लिए प्रति माह 2 विकासखंड प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में यहाँ पर घूमना होगा, आशा कार्यकर्ताओं के गुणवत्ता और पारदर्शिता चेक करनी होगी। इस प्रकार से दोस्तों आपके यहाँ पर काम रहने वाले हैं और इसी प्रकार से दोस्तों आपकी संविदा कार्यक्रम की अवधि का दायित्व भी यहाँ पर दर्शाया गया है। तो ये पूरी जानकारी थी दोस्तों। आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए और मिलते हैं अगले वीडियो में और नहीं जानिए। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आप यहाँ पर जो है हमारे चैनल को चैनल को ज्वाइन कीजिए, जो है हमारा टेलीग्राम चैनल Educational kranti, उस पर दोस्तों इससे ज़्यादा भी यहाँ पर जो है जानकारियाँ मिलती रहती हैं समय समय पर, तो उसको भी ज्वाइन कीजिए ताकि आपको किसी भी प्रकार की जानकारी से आप दूर ना रहें। और इसी प्रकार की जानकारी के लिए हमारे चैनल को भी विजिट कीजिए, उस पर और भी कई सारी वैकेंसियों की जानकारी मौजूद है। मिलते हैं अगले वीडियो में और भी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।